नमस्ते छात्रों, YouTube channel India old age में एक बार फिर से आपका स्वागत है। आज हम इस वीडियो में आदित्यसेन एवं माधवगुप्त के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। तो देखिए, जो आदित्यसेन एवं जो माधवगुप्त हैं ये गुप्तोत्तरकालीन शासक थे। ठीक है, तो इनके शासनकाल में क्या क्या हुआ, इनका परिचय, ये सब चीज़ें हम इस वीडियो में देखेंगे। और यदि आप लोगों ने हमारे YouTube channel India old age को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, बेल आइकन दबाएं ताकि आपको नए नोटिफिकेशन मिले। और हम जो भी वीडियो हमारे YouTube channel India old age पे डाल रहे हैं वो सारे एग्जाम की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण हैं, अतः आप वीडियोज़ को अच्छे से ध्यान से देखिएगा। और जो हमारी प्लेलिस्ट है गुप्तोत्तर काल, उसमें आपको और भी वीडियो मिलेंगे, तो आप YouTube channel India old age पे बने रहें। चलिए पढ़ते हैं हम आदित्यसेन एवं माधवगुप्त का इतिहास। आदित्यसेन यह माधवगुप्त का पुत्र था तथा उसकी मृत्यु के बाद मगध का चक्रवर्ती शासक बना। वह वीर योद्धा तथा कुशल प्रशासक था। अफसढ तथा शाहपुर के लेखों से मगध पर उसका आधिपत्य प्रमाणित होता है। मंदरपर्वत का लेख अंग क्षेत्र पर उसके अधिकार की सूचना देता है। अपने विजयों के फलस्वरूप उसने परमभट्टारक महाराजाधिराज की उपाधि ग्रहण की। अफसढ लेख में कहा गया है कि वह इस जगत की रक्षा करता है तथा उसके श्वेत नक्षत्र द्वारा संपूर्ण पृथ्वी सदा ढंकी रहती है। मंदसोर लेख से पता चलता है कि वह उसने 3 अश्वमेघ यज्ञ किए थे। ठीक है, मंदरपर्वत पर आदित्यसेन का एक और शिलालेख था जिसे कालांतर में वहां से हटा दिया गया है तथा संप्रति वह पाषाण खंड जिस पर लेख उत्कीर्ण है वैद्यनाथ के प्रसिद्ध मंदिर की डोडी में लगाया गया है। यह आदित्यसेन की विजयों का विस्तृत वर्णन प्रस्तुत करता है। इससे पता चलता है कि आदित्यसेन ने चोल राज्य पर विजय प्राप्त की थी। वह चोल राज्य में तीर्थ यात्रा पर गया था, जहां उसने दक्षिण के राजाओं से उपहार प्राप्त किए थे। पूर्व की ओर बंगाल की खाड़ी तथा ब्रह्मपुत्र नदी तक उसका अधिकार क्षेत्र विस्तृत था। पश्चिम की ओर आदित्यसेन के राज्य में उत्तर प्रदेश के आगरा और अवध का विस्तृत भूभाग सम्मिलित था। इस प्रकार हर्ष की मृत्यु के बाद मगध के अंतर्गत एक विस्तृत साम्राज्य स्थापित करने वाला आदित्यसेन प्रथम शासक था। उसने अपने पूर्वगामी गुप्त सम्राटों की परंपरा का पुनरुज्जीवन किया तथा उसके शासनकाल में चीनी राजदूत लगभग 655-75 ईस्वी में वांग-हुएन-त्से ने दो बार भारत की यात्रा की तथा आदित्यसेन ने उसकी सहायता की। अब आता आदित्यसेन का धर्म। कोरिया के बौद्ध यात्री हुई-लुन के अनुसार उसने बोधगया में एक बौद्ध मंदिर बनवाया था। देव बर्नाक लेख में आदित्यसेन को परम भागवत कहा गया है, जो उसके वैष्णव होने का प्रमाण है। यही उपाधि चक्रवर्ती गुप्त शासकों ने भी ग्रहण की थी। अफसढ लेख के अनुसार उसने विष्णुमंदिर का निर्माण करवाया था, किंतु स्वयं वैष्णव होते हुए भी वह राजा के रूप में अन्य धर्मों के प्रति सहिष्णु था। अब देखिएगा आता है माधवगुप्त का इतिहास। हर्षवर्धन के समय में माधवगुप्त मगध में उसके सामंत के रूप में शासन करता था। वह हर्ष का घनिष्ठ मित्र एवं विश्वास पात्र था। अफसढ लेख से पता चलता है कि उसने अनेक शत्रुओं पर विजय प्राप्त की थी। यह विजय उसने अपने सम्राट हर्ष की ओर से की थी। हर्षचरित से पता चलता है कि जब हर्ष शशांक को दंडित करने के लिए गया तो माधवगुप्त भी उसके साथ था। हर्ष की मृत्यु के समय 647 ईस्वी तक वह मगध में उसके सामंत के रूप में शासन करता रहा। हर्ष की मृत्यु के बाद उत्तर भारत में पुनः अराजकता फैली तथा उसने भी अपनी स्वतंत्रता घोषित कर दी। उसने मगध में शांतिपूर्वक शासन किया तथा अपने समकालीन शक्तियों के साथ मैत्रीपूर्ण संबंध बनाए रखे। उसने 650 ईस्वी तक राज्य किया। तो देखिएगा, इस वीडियो में हमने गुप्तोत्तरकालीन जो शासक हैं उनके बारे में जानकारी प्राप्त की और इसी प्रकार से आपको YouTube channel India old age पे इतिहास से संबंधित और भी महत्वपूर्ण वीडियो मिलेंगे। तो YouTube channel India old age को ध्यान से देखिएगा, आपकी एग्जाम में बहुत सहायता होगी। तो बने रहें YouTube channel India old age पे।